Dear students, आज हम जो है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का जो पुस्तकालयाध्यक्ष लाइब्रेरियन का जो एग्जाम था उसके अंदर rajasthan gk के जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हैं दोस्तों, उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। मैं हूं Jayant, EduHub online classes में आपका स्वागत है। इस चैनल के अंदर मैंने आपको ये सारी चीजें ऑलरेडी पढ़ा रखी है दोस्तों। अब मैं आपको एक एक क्वेश्चंस का डिटेल में एनालिसिस करके बताऊंगा, जिससे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए। पहला क्वेश्चन आया था एग्जाम में, मूसी महारानी की छतरी। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो राजस्थान का, तो ये वाला जो क्वेश्चन है, आंख बंद करके अगर सपने में भी कोई आपसे पूछ लेना कि मूसी महारानी की छतरी कहां पे है, तो ये हर कोई बता सकता है। मतलब इतना बेसिक से क्वेश्चंस आए हैं। तो मूसी महारानी की छतरी है अलवर में, अस्सी खंभों की बनी हुई है यह छतरी। ठीक है, मूसी महारानी की छतरी कहां पे है? अलवर में बनी हुई है और यह अस्सी खंभों की छतरी है। अगर आपने अलवर लिख के आए हो तो आपका ये क्वेश्चन सही होगा और मैं विश्वास करता हूं नब्बे परसेंट लोग, नब्बे परसेंट स्टूडेंट्स ने इसका क्वेश्चन सही, इसका आंसर सही किया होगा। नेक्स्ट देखो, गणेश्वर सभ्यता का संबंध। गणेश्वर सभ्यता का संबंध ताम्रयुगीन सभ्यता से है। गणेश्वर सभ्यता को भारत की ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी कहा जाता है। बात को ध्यान से गौर करो, गणेश्वर सभ्यता को भारत की भारत की ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी कहते हैं। कांतली नदी के किनारे नीम का थाना सीकर में यह स्थित है। कांतली नदी राजस्थान की सबसे बड़ी, सबसे लंबी आंतरिक प्रवाह नदी है। गणेश्वर सभ्यता से हमें तांबे की मछली पकड़ने का कांटा प्राप्त हुआ है। और यहीं पे दूसरी सभ्यता है आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता से हमें जो है तांबा गलाने की भट्टी प्राप्त हुई है दोस्तों। ठीक है, मैंने आपको ये बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है राजस्थान हिस्ट्री जो मैंने कि एक सितंबर से स्टार्ट किया है, आप उसमें जाकर देख लो, पूरा डिटेल बताया है मैंने इसके बारे में। तांबे की मछली पकड़ने का कांटा गणेश्वर सभ्यता से, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इनका मुख्य व्यवसाय जो है मछली पकड़ने का था और कांतली नदी में पानी हुआ करता था दोस्तों। आगे देखो, जयपुर चित्र शैली का स्वर्ण काल प्रताप सिंह के समय, सवाई प्रताप सिंह के काल को जयपुर के चित्र शैली का स्वर्ण काल कहा गया है। राजस्थान आर्ट एंड कल्चर पूरा करा रखा है, उसके अंदर आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा।
अली बख्शी ख्याल का संबंध किससे है? अलवर से है। अली बख्शी ख्याल का संबंध अलवर से। अठारह सौ सत्तावन में जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? मेक मोशन। मेक मोशन क्या था? जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट था। ठीक है। रातानाड़ा हवाई अड्डा कहाँ पे है? ये भी अगर आपको कोई रात में भी पूछ लेना जगह के, हेलो भैया ये बताओ कि रातानाड़ा हवाई अड्डा कहाँ पे है, तो भी आप आंख मसलते हुए आंसर दे सकते हो, जोधपुर में है। ठीक है, आगे देखो, बांसदरा अभ्यारण्य, बांसदरा अभ्यारण्य जो है सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, बांसदरा जो पहाड़ी है वो उस पे सज्जनगढ़ अभ्यारण्य बना हुआ है। मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया है इस चीज को। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य जो है वो राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य है। राजस्थान का सबसे छोटा अभ्यारण्य सरिस्का अ, सरिस्का अ जो है राजस्थान का सबसे छोटा, उसके बाद आता है सज्जनगढ़ अभ्यारण्य। वर्तमान में पुलिस का वायरलेस केंद्र बना हुआ है। सर्वाधिक फेल्सपार का उत्पादन, अगेन बहुत इजी क्वेश्चंस, अजमेर में सर्वाधिक फेल्सपार का उत्पादन अजमेर में होता है। अजमेर का एकाधिकार है, मतलब अजमेर के इतने राइट्स है कि एकाधिकार, अजमेर की मोनोपोली है, अजमेर से ही हो सकता है। ठीक है, फेल्सपार। जोगी महल, जोगी महल कहाँ पे है? रणथंभौर में। त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहाँ पे है? रणथंभौर में। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। त्रिनेत्र गणेश मंदिर, जोगी महल, ये सब आपके रणथंभौर में आते हैं। केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र, केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र स्थित है अविका नगर। और अविका नगर कहाँ पे है मित्रों? टोंक में है। अविका नगर कहाँ पे है? टोंक में। गलत तो नहीं करके आए हो ना? बहुत इजी क्वेश्चंस है। अब देखो, ये तो आप कहीं पे भी खड़े हो आपका ये आंसर सही होगा कि धूल भरी आंधियां जो है श्री गंगानगर में चलती है। धूल भरी आंधियां कहाँ चलती है? श्री गंगानगर में। आंधियों का शहर के नाम से जाना जाता है श्री गंगानगर को। उत्तर पश्चिम रेलवे, उत्तर पश्चिम जो रेलवे है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जयपुर में है। नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का मुख्यालय कहाँ? जयपुर। गजनेर लिफ्ट नहर का नया नाम, गजनेर लिफ्ट जो है उसका नया नाम क्या है? पन्ना लाल बारूपाल जो है गजनेर लिफ्ट परियोजना का नया नाम है। मरु उद्यान का अन्य नाम बताओ।
तो इसका उद्यान उस अन्य नाम क्या है? फॉसिल पार्क या जीवाश्म पार्क के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मैंने आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर करवाया है। राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, घना पक्षी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, मुकुंदरा हिल्स, केवलादेव हो गया, मुकुंदरा हिल्स हो गया, और, और एक है केवल रणथंभौर, ठीक है। केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स, ये तीनों तो क्या है, रन, राष्ट्रीय नेशनल पार्क है। लेकिन राष्ट्रीय मरु उद्यान के नाम से जो कि जैसलमेर में स्थित है, सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा पार्क है, लेकिन इसको अभी भी राष्ट्रीय उद्यान का जो है टैग या नाम हासिल नहीं है। यहाँ पे जीवाश्म पार्क कहते हैं इसको, फॉसिल पार्क कहा के नाम से जाना जाता है। मरु उद्यान तो इसका अन्य नाम जीवाश्म पार्क है और ये कहाँ पे स्थित है? जैसलमेर में स्थित है। मेवाती बोली कहाँ बोली जाती है? बहुत ही इजी है, मेवाती बोली अलवर में बोली जाती है, मेवाती बोली अलवर में। अब देखो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आए हैं फ्रेंड्स। गणगौर नृत्य कब, कौन से अवसर पर? गणगौर नृत्य विवाह के अवसर पर भी किया जाता है, लेकिन घूमर नृत्य जो है विवाह के अवसर पर भी किया जाता है। आठ कलाई होती है जिसे सवाई कहा जाता है, लेकिन गणगौर का यह गणगौर के अवसर पर अधिक किया जाता है। राजस्थान का राज्य नृत्य है कौन सा? घूमर, ठीक है। रजवाड़ी नृत्य भी कहा जाता है घूमर को। सबसे पुरानी सिंचाई परियोजना गंग नहर, सबसे पुरानी सिंचाई परियोजना कौन सी है? गंग नहर है। जोधपुर रियासत के शासक एकीकरण के समय, जब जोधपुर का एकीकरण हो रहा था तो उस समय उनके शासक कौन थे? हनुमंत सिंह। जितने भी क्वेश्चंस अभी मैंने आपको बताए हैं फ्रेंड्स, इसमें से नाइन समझ लो आप सेवेंटी फाइव परसेंट जो क्वेश्चंस है आप राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के क्वेश्चंस पेपर को उठा लो, उसमें से ही मिलेगा। सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चंस मैं कह रहा हूं दोस्तों, मतलब आप सत्तर से पचहत्तर नंबर तो ऐसे ही स्कोर कर सकते हो। अब ये बताओ ये कालीबाई का संबंध किससे है? रास्तापाल से। अभी एग्जाम हुआ था बी एस टी सी का, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ था। कालीबाई का संबंध कहां से है? रास्तापाल से। साधु सीताराम का संबंध किससे है? बिजोलिया किसान आंदोलन से। साधु सीताराम का संबंध बिजोलिया किसान आंदोलन से। भीमलत विजय स्तंभ कहाँ पे है? भीम से याद कराया था मैंने आपको, भरतपुर में है। भीमलत भरतपुर में है। पवाड़ा क्या है? पवाड़ा एक लोकगीत है। मंडोर से मेड़ता राजधानी किसने शिफ्ट की थी? मंडोर से मेड़ता किसने बनाया था? नागभट्ट प्रथम ने। नागौर की स्थापना नागभट्टों द्वारा की गई थी, न, इसलिए ही नागौर नाम पड़ा था इसका, ठीक है। मैंने आपको पढ़ाया इसके बारे में भी अच्छे से। संयुक्त राज्य राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन? माणिक्य लाल वर्मा जो है संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री कहलाए।
मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ पे? चिड़िया टुक पहाड़ी पर। इसको मयूर ध्वजगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, राव जोधा ने इसकी नींव रखी थी। कब? पंद्रह सौ उनसठ के अंदर। करणी माता जो है, करणी माता द्वारा जो है मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव रखी गई थी। जो ये मारवाड़ के राठौड़ है, इनकी कुल देवी कौन है? इनकी कुल देवी है दोस्तों नागनेजी माता। और जो कि राव दुहड़ द्वारा नागनेजी माता का मंदिर नगाना बाड़मेर में स्थापित किया गया था। राव जोधा ने मेहरानगढ़ दुर्ग में आ, कर, किसका? राव जोधा ने मेहरानगढ़ दुर्ग में नागनेजी माता का मंदिर और चामुंडा माता का मंदिर की स्थापना की थी। ये राव जोधा वही है दोस्तों जिन जो कि रणमल के पुत्र हैं। और रणमल कौन है? रणमल ने हंसाबाई का विवाह, रणमल ने अपनी बहन हंसाबाई का विवाह किससे कराया था? याद करो, राणा लाखा से कराया था। ठीक है, और इन्हीं का पुत्र था मोकल। और राणा राव राणा कुंभा और राव जोधा के मध्य उन्नीस सौ तिरपन नाइनटीन फिफ्टी थ्री में आवल वावल की संधि कराई गई थी हंसाबाई के नेतृत्व में। किस लिए कराई गई थी? मेवाड़ और मारवाड़ की सीमाओं का निर्धारण कराया गया था। तो दोस्तों मैंने आपको पूरा डिटेल बता दिया है। राव जोधा ने जो है जोधपुर शहर बसाया था, चिड़ियाटुक पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना कराई थी। बताओ कोई कंफ्यूजन है तो। आंतरिक प्रवाह तंत्र का भाग नहीं है तो वो है जाखम, जो है आंतरिक प्रवाह का भाग नहीं है। राष्ट्रीय शुष्क बागवानी कौन सा है? बीकानेर में। राष्ट्रीय शुष्क बागवानी बीकानेर। राजपूत राज्यों से संधि किसने की थी? चार्ल्स मैटकॉफ ने। चार्ल्स मैटकॉफ द्वारा राजपूत राज्यों से संधि की गई थी। राज प्रशस्ति, राज प्रशस्ति कहाँ पे है? राजसमंद झील के किनारे राज प्रशस्ति लगाई गई है। पच्चीस बड़े बड़े काले संगमरमर पत्थर पर इसमें पूरे मेवाड़ का इतिहास लिखा गया। किसने लिखा? रणछोड़ भट्ट ने लिखा। संस्कृत भाषा में लिखा गया है। राज सिंह के समय, राज सिंह ने जब राजसमंद झील बनाया और राज सिंह के समय ही जो है राज प्रशस्ति लिखी गई। राज सिंह के बारे में मैंने आपको बताया था, सबसे प्रतापी शासक थे। उन्होंने अकबर जो ये जहांगीर के साथ इनकी पहले मित्रता थी, लेकिन बाद में इनकी मित्रता टूट गई। जजिया कर का विरोध किया इन्होंने, और भी जहांगीर का हर समय इन्होंने विरोध किया था दोस्तों। ठीक है, तो ये थे राज सिंह राज सिंह राज सिंह द्वारा राज प्रशस्ति जो है राजसमंद झील के किनारे बनवाई गई थी। रणछोड़ भट्ट इसके लेखक हैं। काकण मेला बाड़मेर में। काकण मेला कहाँ पे? बाड़मेर में। देश हितोषणी मेला, देश हितोषणी सभा दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर, दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर में देश हितोषणी से सभा लगी थी। रणथंभौर का प्रारंभिक नाम, रणथंभौर का प्रारंभिक नाम क्या है? रणस्तंभपुर। रणस्तंभपुर जो कि रणथंभौर का प्रारंभिक नाम है। रणथंभौर के प्रतापी शासक हमीर जी थे, ठीक है। हमीर जो है रणथंभौर के प्रतापी शासक थे। तो जो ये रणथंभौर का प्रारंभिक नाम क्या है? रणस्तंभपुर है। बताओ कोई कंफ्यूजन आपको, कहीं कोई कंफ्यूजन? आपको सारे क्वेश्चंस मैंने बता दिए हैं, जितना मेरे पास आया था दोस्तों उतना क्वेश्चंस मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन करवा दिया है। I hope आपके सारे क्वेश्चन सही हो। आप इस बार लाइब्रेरियन की जॉब को लग ही जाओ, इस क्योंकि पहले भी एग्जाम कैंसिल हो चुका है। I hope सब कुछ सही रहे और इस बार आपकी ज्वाइनिंग हो जाए दोस्तों। मेरे तरफ से आपको best of luck. Thank you friend, have a nice day. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you, have a nice day, bye bye.